नमस्कार आप देख रहे हैं बर्जेस की बात मैं हूँ आपके साथ बर्जेस वारती इस वक्त की एक बड़ी ख़बर बक्तियारपू थाना चेतर से सामने आ रही है जहां पर भारी मात्रा में कॉरेक्स कप सिरफ के साथ थे एक बाइक सबार यूबक को गिरबदार किया गया इस वक्त की एक बड़ी ख़बर बक्तियारपू थाना चेतर से सामने आ रही है आज दिएस्पी मुकेस कुमार ठाकूर के दवारा प्लेस वारता आ एवजेत कर गिरबदारी के संबन्द में जानकारी साधा किया गया उन्होंने बताया कि बक्तियारपू पुलीस के सुबो अम्रेंद जो एसाई हैं से बक्तियरपू थाना के उनके नतित में क्या गया उन्होंने गुप सूचना के आधार पर छापे मारी कर बक्तियरपू एस्टेशन के आसपास से एक बाइक सबार यूबक को गिरबदार क्या हाना कि उनके साथ जो बाइक सबार यूबक जो है परवजार थनाचेत के नादो का रहने बाला है उनके निशान देही पर दो भागे यूबक की भी पहचान के रली गई है उसके विरुद भी एफाईयार दर्ज की गए यानि कि तीन यूबक को उपर एफाईयार दर्ज कर गोरेक्स को जब्त क्या गया है आए सुनते हैं क् कब शिरब के साथ से एक युवक ग्रवदार हुआ है क्या है पुरा मामला कल दिनांक 3 जून 2024 को बक्तियारपूर थाना को गुत सूचना मिले कि बक्तियारपूर रेल्वे स्टेशन के पास तीन युवक भारी मातरा में कोरेक्स के साथ किसी को कोरेक्स सप्लाई देने के लिए आया हुआ है सूचना के सत्यापन के लिए बक्तियारपूर थाना के सर इंस्पेक्टर जानेंदर अमरेंदर और उनके साथ ससस्तर पुलिस बलकी एक टीम को भेली गई और दे दोपर के करीब तीन बजे और सूचना सत्य पाया गया पुलिस टीम को देखकर जो कोरेक्स लिये हुए युवक थे जिनके पीटपर फिट्टु बैग था ताले रंग का जिसमें कोरेक्स था और एक युवक मोटर साइकल पर था जो की कहीं कोरेक्स को लेकर जाने की तयारी में था पुलिस को देखकर तीनों ही लोग भागने लगे जिनमें से एक युवक को खदेर कर पकड़ा गया दो वक्ति जो है भीर के कारण भागने में सफल हुए जो पकड़ा गया वक्ति है उसका नाम मनीश कुमार है जिसके उम्र 22 वल से लगभग पिता विपीन साथ साकिन नोदा सौर बजार सहर सा करेने वाला है और जो दो वक्ति भाग गया है उनका नाम है नितीश कुमार पिता विजंदे ठाकुर और राजा कुमार पिता उपेंदर मेहता दोनों सौरवजार ठाना के ही है और पिठु बैग से दोनों पिठु बैग को भी बरामत किया गया है मनीश कुमार के साथ और कुल 357 पीस जो है 100 ml का कोरेक्स का बरामत किया गया है इसका पुर्व में भी सर कोई अपरादी कितियास पता हम लोग कर रहे हैं अभी तक इसका कोई कुल का अपरादी कितियास नहीं मिला है और इस संब्ध में बक्तिया कुर्थाना कांट सेंखार 279 दर्ज किया गया है आगे विदिक कारवाई की जा रही है और जो भागे हुए ब्रक्ति है उनको भी इरफ्तार करने के लिए छाप्यमारी की जा रही है